1977 में दो स्पेस्क्राफ्ट वॉयजर 1 और वॉयजर 2 एक ऐसे सफर पर निकले जिसने ब्रह्मान में मानवता की पहुच को नया मतलब दिया ये धर्ती के दो दूद थे जिन्हें हमारे सौर मंडल के बाहरी ग्रहों जूपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेप्ट्यून की खोज के लिए भेजा गया था हमें क्या पता था कि इनका सफर हमारे कॉजमिक नेबर हुट से भी बहुत आगे तक जाएगा वोयजर मिशन्स, इंसानी दिमाग की ताकत और नॉलेज के लिए हमारी प्यास का सबूत थे साइन्टिस्ट्स और इंजिनियर्स ने इन रोबोटिक एक्स्प्लोरर्स को बनाने में अपना सब कुछ छोग दिया उन्होंने इन में कटिंग एज इंस्ट्रुमेंट्स लगाए जो स्टनिंग इमेजिस कैप्चर करेंगे और इन्वैल्यूबल डेटा इकठा करेंगे दुनिया ने ब्रैथ होड करके देखा जब वोयजर्स अंजाने में उडान भरी उनके सफर ने स्पेस एक्स्प्लोरेशन में एक नए युग की शुरुआत किये जिस युग में हुमन अंडर्स्टैंडिंग की सीमाओं को आगे बढ़ाने का बादा था एक्साइट्मेंट साफ दिख रहा था एंटिसिपेशन और वंडर का मिश्रन कि ये इंट्रेपिड एक्स्प्लोरर्स क्या नया ढूंडेंगे बाहरी सौर मंडल से वॉयजर्स का सफर स्पेक्टैकुलर से कम नहीं था हर ग्रह से मुलाकात ब्रेथटेकिंग इमिजज और ग्राउंडब्रेकिंग डिस्कवरीज लेकर आई जूपिटर के पास से गुजरते हुए वॉयजर वन ने गैस जायंट के स्वर्लिंग स्टॉर्म्स को अभूत पूर्व डीटेल में दिखाया जिसमें ग्रेट रेट स्पॉट भी था एक तूफान जो धर्ती से भी बढ़ा है वॉयजर 2 ने एक्स्प्लोरेशन जारी रखी और सैटर्न के मजेस्टिक रिंग्स के स्टनिंग व्यूज कैप्चर किये रिंग्स के इंट्रिकेट स्ट्रक्चर और कॉम्पोजिशन ने साइन्टिस्ट को हैरान कर दिया और प्रीवियस तियोरीज को चुनौती थी स्पेसक्राफ्ट ने शेपर्ड मून्स का भी पता लगाया ये छोटे सैटिलाइट्स हैं जो रिंग्स के शेप को मेंटेन करने में मदद करते हैं यूरेनुस एक आइस जाइंट जो साइडवेस टिल्टेड है एक यूनीक चैलेंज पेश करता था वॉयजर 2 के अब्सरवेशन्स ने इसके फेंट रिंग्स और सप्राइजिंगली डाइनेमिक एटमस्फिर का खुलासा किया फिर स्पेस क्राफ्ट ने नेप्ट्यून का सफर तै किया जो सूर्य से सबसे दूर का ग्रह है जहां उसे टर्बिलेंट वर्ड मिला जिसमें सूपरसॉनिक विंड्स और ग्रेट डर्क स्पॉट नाम का एक मैसिव स्टॉर्ब सिस्टम था जैसे जैसे वॉयजर्स धर्ती से दूर जाते गए वे अपने साथ एक यूनीक मैसेज लेकर गए एक गोल्डन रेकॉर्ड जिसमें हमारे ग्रह के साउंड्स और इमिजज थे ये इंटरस्टेलर टाइम कैप्सूल जिसे गोल्डन रेकॉर्ड कहा जाता है कनेक्शन के लिए मानवता की उम्मीद का प्रतीक था स्पेस के विशाल समुदर में फेंकी गई एक कॉस्मिक मेसेज इन अ बॉटर गोल्डन रेकॉर्ड में 55 भाशाओं में ग्रीटिंग्स हैं दुनिया भर से म्यूजिक का कलेक्शन है और नीचर के साउंड्स है इसमें धर्ती के डाइवर्स लाइफ फॉर्म्स की इमेज़ेज भी हैं माइक्रोस्कॉपिक और्गनिजम से लेकर उंचे पेड़ों तक रिकॉर्ड की कॉंटेंट्स को ध्यान से चुना गया था ताकि धर्ती पर जीवन की रिचनिस और डाइवर्सिटी को रेप्रिजेंट किया जा सके हमारे ग्रह के हिस्ट्री और कल्चर का एक स्नैपशॉट ये होप और पीस का मेसेज है हमारी शेर्ड हुमानिटी का सबूत है और स्टार्स के बीच मौझूद अधर इंटेलिजेंट पीइंग से कनेक्ट करने की लॉंगिंग है सेक्शन फोर जहात से परे 2012 में वॉयजर वन ने एक हिस्टॉरिक बाउंडरी पार की हीलियोपॉस यह इंटरस्टेलर स्पेस में मानवता का पहला कदम था स्टार्स के बीच का रीजन वॉयजर वन के इंस्टॉमेंट्स ने इस अंचार्टिट टेरिटॉरी से डेटा भेजना शुरू कर दिया जिस से इंटरस्टेलर मैटर की नेचर और सोलर वेंड और इंटरस्टेलर मीडियम के इंटरक्शन के बारे में इंवैल्यूबल इंसाइट्स मिले हिलियो पॉज को पार करना, वॉयजर मिशन की लॉंग्जेविटी और इसे डिजाइन करने वाले इंजिनियर्स की इंजिनिविटी का सबूद था स्पेस्क्राफ्ट अपने इनिशल डिजाइन लाफस्पैन से कहीं आगे ऑपरेट कर रहा है ड्विंडलिंग पावर रिजर्व्स और इंजिनियस वोकराउंड्स पर निर्भर रहकर अपने इंस्ट्रुमेंट्स को फंक्शनिंग रखता है इंटरस्टेलर स्पेस में वॉयजर वन का सफर एक्स्प्लोरेशन के बाउंडलिस स्पिरिट का सबूद है इसका भेजा हर डेटा युनिवर्स के बारे में हमारी समझ को बढ़ाता है और फ्यूचर जेनरेशन्स को स्टार्स तक पहुँचने के लिए इंस्पायर करता है सेक्शन फाइव एक स्थाई विरासत वॉयजर मिशन्स ने ह्यूमन हिस्ट्री पर एक इंडेलिबल मार्क छोड़ी है उन्होंने सोलर सिस्टम और उसके आगे की हमारी समझ को बढ़ाया है हमारे कॉस्मिक नेबर हुड की ब्यूटी और वंडर का खुलासा किया है मिशन्स ने साइंटिस्ट्स, इंजिनियर्स और ड्रीमर्स की जेनरेशन्स को इंस्पायर किया है एक्स्प्लोरेशन के लिए एक पैशन जगाया है जो आज तक जारी है गोल्डन रिकॉर्ड हमारी शेर्ड हुमानिटी का एक पॉइन्यन्ट रिमाइंडर हमारे जाने के बहुत बात भी कॉजमोस में अपने सफर को जारी रखेगा ये होप के बीकन का काम करता है इस बिलीफ का सबूत है कि हम यूनिवर्स में अकेले नहीं है वॉयजर मिशन्स, हुमन क्यूरियोसिटी, इंजिनिविटी और अन्नोन को एक्स्प्लोर करने की हमारी एंड्यूरिंग डिजायर की पावर का सबूत है जैसे जैसे ये इंट्रेपिड एक्स्प्लोरर्स कॉजमोस में आगे बरते हैं वे अपने साथ मानवता के ड्रीम्स और एस्पिरेशन्स लेकर जाते हैं एक लेगसी जो आने वाली जेनरेशन्स को इंस्पायर करती रहेगी